ओम शांति ओम शांति आज 25 मईं 2023 दिन गुरु वार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे बापतादा के मधूर महावा क्यों को मीठे बच्चे देह सहित तुम्हारे पास जो कुछ भी है वह सब बली चड़ा दो फिर ट्रस्टी बन संभालो तो ममत्व निकल जाएगा प्रश्न हर एक ब्रह्मन बच्चे को कौन सी युक्ती जरूर सीखनी चाहिए उत्तर सर्विस करने की युक्ती जरूर सीखो शोक हो ना चाहिए कि कैसे सिद्ध कर बताएं परमात्मा कौन है तुम्हें बाप की श्रीमत मिली हुई है सेंसिबल बन सबको बाप का पैगाम सुनाओ ऐसे अच्छे अच्छे पर्चे काड़ छपाओ जो मनुष्य को पता पड़े कि परमात्मा को सर्व्यापी कहना उनकी इंसल्ट करना है तुम बच्चे तीर्थी आत्रियों की बहुत सर्विस कर सकते हो गीत जिसका साथी है भगवान ओम शन्ति बच्चों ने गीत सुना बच्चे ही इसका अर्थ समझते हैं बाकि जिनोंने गीत गाया वे इसका अर्थ कुछ भी नहीं समझते ना उनों के साथ भगवान है ना उनों को यह पता है कि भगवान कब आकर अपने बच्चों को स्वर्ग का वर्सा देते हैं बाप नहीं आकर बच्चों को सम्मुख में अपना परिचे दिया है। वही बाप अब सम्मुख बैठे हैं और तुम सुनते हो। तुम ही तुफानों को समझते हो, वो लोग तो क्लेमेटी जादी को तुफान समझ लेते हैं। ये तो पांच विकार रूपी माया के तुफान आते हैं। पुर्शार्थ में माया बहुत विघन डालती है, परंतों उसकी परवाह नहीं करनी चाहिए। सिर्फ बाबा को अच्छी रीती याद करने से ही तुफान उड़ जाते हैं। बादिशाह का बच्चा होगा, उनको यह निश्चे होगा कि हमारा बाबा बादिशा है। इस बादिशाही का मैं मालिक हूँ, नशा रहता है। तुम बच्चों में भी कोई-कोई को ऐसा पक्का निश्चे है और बाप को अपना बनाया है। अपना बनाना कोई मासी का घर नहीं है, बस मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई बहुत बच्चे इन बातों को समझते नहीं है, इसलिए माया के तुफ़ान हैरान करते हैं और फिर बाप को ही छोड़ देते हैं दुनिया में भगवान को यथार्त रीती कोई नहीं जानते, तुम बच्चे असल में शिवाले के रहने वाले थे, अब वैशाले है, इस समय मनुष्य बंदर से भी बत्तर बन गए हैं, मनुष्य का क्रोध बंदर से भी तीखा है, मनुष्य होते भी ऐसा काम करते हैं, नहीं जानते, बाप कहते हैं, तुम दिल रूपी दरपण में अपनी शकल देखो, तुम पहले क्या थे, अब बाप तुमको लायक बनाते हैं, परन्तु जो श्रीमत पर नहीं चलते, तो माया उनको नालायक बना देती है, बाप श्रीमत देते हैं, देह सहित जो कुछ भी तुमारे पास है, वह सब बली चड़ो, फिर तुमको ट्रस्टी बना देंगे, तुम्हारा मामत्व मिटा देंगे, तुम अबलाओं के लिए बहुत सहज हैं, राजस्थान के तरफ राजाओं को अपने बच्चे नहीं होते हैं, तो गोद लेते हैं, गरीब का बालक अगर साहुकार की गोद में आ जाता है, तो कितना खुश होता है, हम इतनी प्रौपर्टिक के मालक हैं, बड़े आदमियों के बच्चों को भी बहुत नशा रहता है कि हम करोड़ पति के बच्चे हैं, इस ज्यान का तो उनको पता ही नहीं है, तुम जानते हो इस ज्यान में कितन भारी नशा रहता है श्रीमत पर चलने से श्रेष्ठ बनेंगे नहीं चलने से नहीं बनेंगे भगवान कहते हैं तुमको तो कोई किस्म की परवाही नहीं रात दिन तुमको नशा रहना चाहिए कि हमको बाबा 21 जन्मों के लिए स्वर्ग की राजाई का वर्सा देते हैं हम बाबा की संतान बने हैं वास्तव में सब शिव बाबा की संतान हैं परन्तु अब शिव बाबा आकर प्रेक्टिकल में अपना बच्चा बनाते हैं अभी तुम सम्मुक बैठे हो जानते हो शिव बाबा हमको अपना बनाकर स्वर्ग के लाइक बनाने लिए मत दे रहे हैं कि बच्चे किसके नाम रूप में नहीं फसना है एक शिव बाबा का नाम रूप ही बुद्धी में रखना है उनका नाम रूप ही मनुश्यों से न्यारा है बाप कहते हैं तुम हमारे थे निर्वान धाम में रहने वाले थे क्या तुम भूल गए हो कि हम आत्मा, परम धाम, शान्ती धाम अत्वा निर्वान धाम की रहने वाली हैं हमारा स्वधर्म शान्त है यह शरीर और्गंस है कर्म करने के लिए नहीं तो पाट कैसे बजाएंगे हम मात्मा निराकारी दुनिया की रहवासी है ये बिलकुल नहीं जानते ये सब बातें मनुष्य ही जानेंगे जानवर थोड़े ही जानेंगे पर मात्मा को सरव्यापी कह दिया है तो खुद को भी भूल गए है ये मात्मा है कहते हैं क्राइस्ट को इब्राहम को परमपिता पर मात्मा ने भेजा तो जरूर कोई बाप है भेजने वाला ये तो तुम जानते हो कि ड्रामा अनुसार हर एक आता रहता है भेजने करने का तो सवाल ही नहीं उठता इस समय मनुष्य अग्यान अंधेरे में है ना बाप को ना अपने को ना रचना को जानते हैं मैं आत्मा हूँ ये शरीर अलग है हम आत्मा वहां से आई हैं ये सब बाते बाबा ही याद दिलाते हैं और बाप कहते हैं सभी को याद दिलाओ तुम्हारा निमंत्रन बहुत अच्छा छपा हुआ है शिव का चित्र भी है यह बाबा यह लक्ष्मी नारायन है वर्सा लिखा हुआ है परम पिता परमात्मा से आकर लक्ष्मी नारायन जैसा बनने का वर्सा लो तुम नर से नारायन बनने के स्टुडेंट हो वह साहुकारादी के बच्चे पढ़ते होंगे तु कितना खुश होते होंगे परन्तु हमारे आगे तो वह कुछ भी नहीं है अल्पकाल के सुख लिए महनत करते हैं तुम बच्चे सदा सुख पाते हो यह भी तुम ही कह सकते हो कहां भी जाओ हाथ में निमंत्रन पत्र हो बोलो यह सभी आत्माओं का बाप स्वर्ग का रचियता है उनसे वर्षा कैसे मिलता है सो लिखा हुआ है यह निमंत्रन ऐरोप्लेन से गिरा सकते हो अकबार में डाल सकते हो बड़े बड़े को निमंत्रन मिल जाएगा यह एरोपलेन विनाश के लिए भी है तो तुमारी सर्विस के लिए भी है यह काम गरीब तो करना सके परन्तु बाप है ही गरीब निवास गरीब ही वर्षा पाते हैं सहुकार तो ममत्व में फसे हुए है सरेंडर होने में रिदे विदीरन होता है कन्याओं माताओं का इस समय ही भाग्य उदे होता है बाप कहते हैं इन माताओं द्वारा ही भारत का और साधू संत विद्वानों का उध्धार करना है आगे चलकर वह सबाहेंगे अभी वो लोग समझते हैं हमारे जैसा कोई है नहीं वे यह नहीं जानते कि ग्रस्त व्यवार में रहते बाप ने राज योग सिखाया है उन्हों का हठ योग कर्म सन्यास अलग है भागवान तो जरूर आकर स्वर्ग का मालिक बनाएंगे तो तुमको कितनी खुशी रहनी चाहिए बाबा भक्ती में भी लक्षमी नारायन के चित्र को बहुत प्यार से साथ में रखते थे श्री क्रिश्न के चित्र को देख बहुत खुश होते थे बाबा बच्चों को समझाते हैं कि अपना और दूसरों का कल्यान करना है तो सर्विस में लग जाओ एम उब्जेक्ट तो बहुत क्लियर है वर्सा है डीटी वर्ल्ड सावरंटी उपर शिबाबा, नीचे लक्षमीन आरायन कितना सहज है समझाना तो सबको निमंत्रन देना है बेहद के बाप से स्वर्ग का वर्सा जरूर मिलना है जहां बहुत लोग जाते हैं वहाँ है पर्चे जरूर फैक करने चाहिए कोई कुछ कह नहीं सकता अगर कोई कहे तो हम सिद्ध कर समझाएंगे कि बाप जिससे स्वर्ग का वर्सा मिलता है उनको तुम सर्वव्यापी कहते हो बाप कहते हैं देखो यह मेरी इंसल्ट करते हो मैं स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ मुझे फिर भित्तर ठिकर में डाल दिया है अब तुम्हें श्रीमत मिलती है कि यह पर्चे खूब बाटो अमरनात की यात्रा पर जुन्ड जाता है वहाँ जाकर बाटो इसमें लिखा हुआ है यग्य तप तीर्थ आदिसे मैं नहीं मिलता हूँ परंतु समझाने वाला सेंसिबल चाहिए समझाना चाहिए वह है गौड फादर सिर्फ भगवान इश्वर परमातमा कहने से पिता अक्षर नहीं आता गौड फादर कहने से पिता अक्षर आता है हम सभी एक फादर के बच्चे ठहरे परमातमा सर्व व्यापी है तो क्या परमातमा पतित हो गया वह तो है उचे ते उचा उनका यादगार मंदिर भी है तो बच्चों को युक्ती से सर्विस करने का शोक चाहिए यात्रा पर जाकर बहुत सर्विस कर सकते हो वह है जिस्मानी यात्री तुम हो रुहानी यात्री समझाना चाहिए तुम कहां जाते हो शंकर पारवती तो सूक्ष्वतन में रहते हैं यहां वह कहां से आई, यह सब है भक्ती मार्ग, तो ऐसे तुम बहुत सर्विस कर सकते हो, भक्त बिचारे बहुत धक्के खाते रहते हैं, तो उन पर तरस पड़ता है, उनको बोलो तुम अपने धर्म को भूले हुए हूँ, हिंदू धर्म किसने स्थापन किया, सर्विस तो बहुत है, बच्चों को खड़ा होना चाहिए, बाप आया है स्वर्ग का वर्सा देने, फिर भी माया नाक से पकड़ एकदम मुझ फिरा देती है, इसलिए माया से बहुत खबरदार रहना है, अभी तुम बच्चे बाप के सम्मुक बैठे हो, दुनिया को थोड़े ही कि बाप सम्मुक खाएं है, सब आत्माओं की जोत बुझी हुई है, एकदम बुझ नहीं जाती है, थोड़ी लाइट रहती है, फिर बाबा आकर ग्यान गृत डालते है, जब कोई मरता है तो दीवा जगाते हैं, यहां योग से आत्मा की जोत जगाई जाती है, ग्यान की ध कुछ भी नहीं, नीचे गिरते ही जाते हैं, सिवाए योगेश्वर के कोई योग सिखला न सके, योग सिखलाने वाला है इश्वर, वह है निराकार, बाप कहते हैं, तुमको अब योग सिखला रहा हूं, अब तुम्हारा 84 का पाट पूरा हुआ, कोई के 84 जन्म, कोई के 60, कोई के एक दो जन्म भी होते हैं, तुम बच्चों को खूब सर्विस करनी हैं, भारत ही हैविन था, गोड गोडेज का राज्य था, यह बातें सिवाए तुम्हारे कोई समझा न सके, गाली भी तुमको खानी पड़ती है, बाबा गाली खाएंगे तो क्या बच्चे नहीं सितम सहन करेंगे, यह भी ट्रामा में नूंद है, फिर भी ऐसे ही होगा, अभी तुम बच्चों को पारस बुद्धी बनाता हूँ, ऐसे बाप को बहुत याद करना चाहिए, जो विश्व का मालिक बनाते हैं, कहते हैं बच्चे जीते रहो, स्वर्ग का राज्य लो, ऐसे म मीठे मीठे बाप को तुम याद नहीं कर सकते हो, याद से ही विकर्म विनाश होंगे, रहा हुआ पापों का खाता यहां चुक्तु करना है, अगर योग नहीं लगाएंगे, तो सजा खानी पड़ेगी, उस समय बाबा साक्षतकार भी कराते हैं, तुम हमारे बनकर फिर फा मीठे मीठे सिकीलदे सदा सलामत बच्चों को मात पिता का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, बच्चों को समझना है कि हम यह शरीर छोड़ स्वीट हूम में जाएंगे, अब यहां रहने में जरा भी मज़ा नहीं है, अब हम बाबा के पास जाते हैं, बाबा को ही याद करना है, वहां से फिर स्वर्ग धाम में जाएंगे, यह यत्रा बड़ी वंडर्फूल है, इसमें माया बहुत विगन डालती है, अच्छा, मीठे मीठे सिकीलदे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहा दारना के लिए मुख्ये सर, एक शिबाबा का नाम रूप बुद्धी में रखना है, और किसी के भी नाम रूप में फसना नहीं है, माया के तुफानों की परवाह नहीं करनी है, मेरा तो एक शिबाबा, दूसरा ना कोई, इस विधी से तुफान हटा देनी है, वर्दान, सफलता का फल प्राप्त करने वाले ज्यानी योगी तु आत्मा भव, सदा यथार्थ श्रेष्ट कर्म द्वारा, सफलता का फल प्राप्त करने वाले ज्यानी योगी तु आत्मा भव, अब आप दादा के वर्दान को विस्तार में समझे, जो ज्यानी और योगी तु आत्म हैं उनके हर कर्म स्वत युक्ति युक्त होते हैं युक्ति युक्त अर्थत सदा यथार्थ श्रेष्ट कर्म कोई भी कर्म रूपी बीज फल के सिवाय नहीं होता जो युक्ति युक्त होगा वह जिस समय जो संकल्प वानी या कर्म चाहे वह कर सकेगा उनके संकल्ब भी यु युक्त की निशानी है ही युक्ती युक्त। स्लोगन जिनकी दिल बड़ी है उनके भंडारे सदा भरपूर रहते हैं। ओम शंती। ओम शंती।